अगर आप राजस्थान की किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में अपने पढ़ेंगे राजस्थान की सभ्यताओं से संबंधित महत्वपूर्ण नोट्स के बारे में। इसमें अपने देखेंगे सभ्यताओं की खोज कब, कहां और किसने की, सभ्यता की खोज से प्राप्त अवशेष व साक्ष्य, सभ्यता की विशेषताएं, सभ्यता स्थल कौन सी नदी के किनारे विकसित हुआ और परीक्षा की दृष्टि से यदि कोई अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं तो उनके बारे में भी अपने इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम अपने पढ़ेंगे kalibanga sabhyata के बारे में। kalibanga sabhyata का जो जिला है हनुमानगढ़ जिला है। हनुमानगढ़ जिले के पीलीबंगा तहसील है, उस स्थान पर यह क्या है, जो kalibanga sabhyata है विकसित हुई थी। नदी सरस्वती नदी के किनारे kalibanga sabhyata विकसित हुई और वर्तमान में इस नदी का नाम घग्गर नदी है और जिसे स्थानीय भाषा में नाली के नाम से जाना जाता है। kalibanga sabhyata का जो काल है या समय है वो 3000 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व वर्ष तक माना जाता है। इस सभ्यता का काल कांस्य युगीन काल कहलाया। kalibanga sabhyata के जो खोजकर्ता हैं आलमनंद घोष हैं, इनके द्वारा kalibanga sabhyata की खोज 1952 में की गई थी। kalibanga sabhyata का उत्खनन कार्य बीबी लाल, बृजवासी लाल, बीके थापर, बालकृष्ण थापर के द्वारा 1961 से 1969 के मध्य। कालीबंगा जो शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ है काली चूड़ियाँ। kalibanga sabhyata की विशेषताओं के बारे में भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर दोहरे जुते हुए खेतों के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं। यहाँ जो नगर मिले हैं वो दो भागों में विभाजित हैं और दोनों भाग सुरक्षा दीवार या परकोटे से घिरे हुए हैं, यानी कि एक किले नुमा क्या है यहाँ पर जो नगर थे वो विकसित थे। अलंकृत ईंटों, अलंकृत फर्श के साक्ष्य भी kalibanga sabhyata से प्राप्त हुए हैं। लकड़ी से बनी नाली के साक्ष्य भी kalibanga sabhyata में ही मिलते हैं। यहाँ से ईंटों से निर्मित चबूतरे पर 7 अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं, जिसमें राख एवं पशुओं की हड्डियां प्राप्त हुई हैं। यहाँ से ऊंट की हड्डियां प्राप्त हुई हैं। ऊंट इनका पालतू पशु था। जो kalibanga sabhyata के वासी थे उनका पालतू पशु क्या था? ऊंट था। kalibanga sabhyata से ही एक सूती वस्त्र में लिपटा हुआ उस्त्रा भी प्राप्त होता है।
kalibanga sabhyata में ही कपास की खेती करने के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। जले हुए चावल के साक्ष्य भी kalibanga sabhyata से ही मिलते हैं। kalibanga sabhyata में युगल समाधि के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। युगल समाधि से आशय है कि एक पुरुष और स्त्री को एक साथ दफन करने का प्रमाण भी kalibanga sabhyata से प्राप्त होता है। यहाँ से मिट्टी में निर्मित एक फुट्टा या स्केल भी प्राप्त हुआ है, जो किसका बना हुआ था? मिट्टी का बना हुआ था। kalibanga sabhyata में शल्य चिकित्सा के भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं। एक बच्चे का कंकाल मिला है और इस कंकाल में क्या है, इसकी खोपड़ी में बच्चे की एक छेद था। भूकंप के साक्ष्य भी kalibanga sabhyata से प्राप्त होते हैं। वाकणकर महोदय के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता को सरस्वती नदी की सभ्यता कहना चाहिए, क्योंकि सरस्वती नदी के किनारे इसके 200 से अधिक नगर क्या है, बसे हुए थे। चलिए आगे बात करते हैं aahad sabhyata के बारे में। aahad sabhyata का जिला उदयपुर है। नदी आयाड़ या बेड़च नदी के तट पर aahad sabhyata विकसित हुई। इसका समय 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व। काल ताम्र पाषाण काल था। खोजकर्ता इसके अक्षय कीर्ति व्यास थे, जिन्होंने 1953 में aahad sabhyata की खोज की। aahad sabhyata का उत्खनन कार्य 1956 में RC Agarwal, Ratan Chandra Agarwal के द्वारा सबसे अधिक उत्खनन करवाया गया। 1961 में HD Hansmukh Dhirajlal Sankalia ने इनका पुनः उत्खनन करवाया। आहाड़ का प्राचीन नाम ताम्रवती था। 10 या 11वीं शताब्दी में इसे आघाटपुर या आघाट दुर्ग भी कहते थे और स्थानीय नाम इसका धूलकोर था। aahad sabhyata की विशेषताओं के बारे में जानते हैं। भवन निर्माण में पत्थर का प्रयोग, उत्खनन में अनाज पीसने की चक्की भी मिली है। कपड़ों में छपाई किए जाने वाले छापे के साक्ष्य भी aahad sabhyata से प्राप्त हुए हैं। तांबा गलाने की भट्टी भी प्राप्त होती है। साथ ही तांबे की 6 मुद्राएं और 3 मोहरें भी aahad sabhyata से प्राप्त होती हैं। शव का जो सिर है वो आहाड़वासी उत्तर दिशा की ओर रखकर उसे दफन करते थे। यहाँ से एक भवन में 6 मिट्टी के चूल्हे प्राप्त होते हैं। aahad sabhyata में मिट्टी के बर्तन व तांबे के आभूषण प्राप्त हुए हैं। आहाड़वासी चांदी धातु से अपरिचित थे।
नेक्स्ट बात करते हैं बलाथल सभ्यता के बारे में। दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। बलाथल सभ्यता का जिला है उदयपुर। बल्लभ नगर तहसील के पास यह सभ्यता स्थल विकसित हुआ। नदी बनास जिसके किनारे बलाथल सभ्यता विकसित हुई। इसका समय 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक माना जाता है। aahad sabhyata से संबंधित ताम्र पाषाण कालीन युगीन स्थल है। खोजकर्ता व इसके उत्खननकर्ता है 1993 में VN मिश्र, वीरेंद्र नाथ मिश्र के द्वारा इसका उत्खनन और खोज की गई। बलाथल सभ्यता की विशेषताएं हैं भवन निर्माण के साथ ईंटों का प्रयोग भी किया गया। aahad sabhyata में केवल क्या है, पत्थरों का प्रयोग किया गया था और इसमें क्या है, पत्थरों के साथ साथ ईंटों का प्रयोग भी किया गया। एक विशाल भवन मिला है जिसमें 11 कमरे हैं। पशुओं के अवशेष भी बलाथल सभ्यता में प्राप्त हुए हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था के साक्ष्य भी बलाथल सभ्यता से मिलते हैं। कृषि के साथ साथ पशुपालन का भी प्रचलन था, इसलिए क्या है, इसे मिश्रित अर्थव्यवस्था का नाम दिया गया। नेक्स्ट है gilund sabhyata. गिलुंड या gilund sabhyata का जो जिला है राजसमंद है। aahad sabhyata से संबंधित ताम्र पाषाण युगीन स्थल है। इसके जो खोजकर्ता और उत्खननकर्ता है VB लाल यानी कि ब्रजवासी लाल है और यह उत्खनन कार्य 1957 से 1958 के मध्य किया गया। इसकी विशेषताएं हैं हाथी दांत की चूड़ियां gilund sabhyata से ही प्राप्त होती हैं। 5 प्रकार के मृदभांड यानी कि मिट्टी के बर्तन भी प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट है गणेश्वर सभ्यता। गणेश्वर सभ्यता का जिला है सीकर और तहसील इसकी है नीम का थाना। गणेश्वर सभ्यता कांतली नदी के किनारे विकसित हुई। इसका जो काल है वो 2800 ईसा पूर्व है। यहाँ आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि यह काल किस आधार पर निर्धारित किया गया या यह समय जो सभ्यता का इतना पुराना किस आधार पर निर्धारित किया गया, तो C14 carbon पद्धति के आधार पर क्या है, यह समय निर्धारित किए गए हैं। काल ताम्र पाषाण काल है। ताम्र पाषाण युगीन सभ्यता की जननी भी कहा जाता है गणेश्वर सभ्यता को। इसके खोजकर्ता एवं उत्खननकर्ता RC यानी कि रतन चंद्र अग्रवाल है, जिन्होंने 1977 में इसकी खोज कर उत्खनन कार्य किया। गणेश्वर सभ्यता की विशेषताएं हैं, यहाँ से एक मछली पकड़ने का कांटा भी प्राप्त होता है।
ताम्र निर्मित कुल्हाड़ी मिली है। शुद्ध तांबे निर्मित तीर, भाले, तलवार, बर्तन, आभूषण, सुइयां इत्यादि क्या है गणेश्वर सभ्यता से प्राप्त होते हैं। यहाँ से तांबे का निर्यात भी किया जाता था। सिंधु घाटी के लोगों को तांबे की आपूर्ति यहीं से होती थी। नेक्स्ट है बैराट सभ्यता। बैराट सभ्यता का जिला जयपुर। बैराट सभ्यता बाणगंगा नदी के किनारे विकसित हुई और इसका जो समय है 600 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी तक का माना जाता है। काल इसका लोहा युगीन काल है। बैराट सभ्यता के जो खोज करता है या उत्खनन करता है 1935 से 1936 के मध्य दयाराम साहनी के द्वारा इसकी खोज की गई। प्रमुख स्थल यहाँ पे बीजक की पहाड़ी, भीम की डोंगरी, महादेव जी की डोंगरी बैराट सभ्यता के प्रमुख स्थल हैं। बैराट सभ्यता की विशेषताएं हैं महाजन पद संस्कृत के साक्ष्य 600 ईसा पूर्व से 322 ईसा पूर्व तक। मत्स्य जनपद की राजधानी विराटनगर, जिसका वर्तमान में नाम, प्राचीन नाम क्या है, विराट था। मत्स्य जनपद में जयपुर, अलवर और भरतपुर क्षेत्र को शामिल किया जाता है। महाभारत संस्कृत के साक्ष्य पांडवों ने अपने एक वर्ष का अज्ञातवास विराट नगर के राजा विराट के यहाँ ही व्यतीत किया था। बौद्ध धर्म के साक्ष्य भी विराट से हमें प्राप्त होते हैं। यहाँ एक गोलाकार बौद्ध मठ मिला है। यहाँ पर स्वर्ण मंजूषा या कलश प्राप्त हुआ है, जिसमें भगवान बुद्ध की अस्थियों के अवशेष प्राप्त होते हैं। मौर्य संस्कृति के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। मौर्य समाज 322 ईसा पूर्व से 184 ईसा पूर्व तक माना जाता है। सम्राट अशोक के बब्रू शिलालेख बैराट से ही मिला है। बब्रू शिलालेख की खोज 1837 में कैप्टन बर्टन ने की। इसकी भाषा प्राकृत है और लिपि ब्राह्मणी है। वर्तमान में बब्रू शिलालेख कोलकाता के संग्रहालय में सुरक्षित रखा गया है। हिंद यूनानी संस्कृति के साक्ष्य भी बैराट सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। यहाँ से 36 चांदी के सिक्के प्राप्त हुए हैं। 36 में से 28 सिक्के हिंद यूनानी राजाओं के हैं। 28 में से 16 सिक्के मिंडेर राजा, प्रसिद्ध हिंद यूनानी राजा के मिले हैं। शेष 8 सिक्के प्राचीन भारत के सिक्के या पंचमार्क हैं। नोट: भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के हिंद यूनानी राजाओं ने ही चलाए थे।
bagor sabhyata के बारे में पढ़ते हैं अपने। bagor sabhyata का जिला है भीलवाड़ा। कोठारी नदी के किनारे bagor sabhyata विकसित हुई। उत्खनन कार्य इसका वीरेंद्र नाथ मिश्र के द्वारा किया गया। इसकी जो विशेषताएं हैं, प्राचीन पशुओं की अस्थियां यहाँ से प्राप्त हुई। भारत का सबसे संपन्न पाषाण स्थल bagor sabhyata को ही माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह चैनल पसंद आया हो, वीडियो पसंद हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। चंद्रवती सभ्यता, इसका जो जिला है वो क्या है? सिरोही जिला है। गरुड़ासन पर विराजमान विष्णु भगवान की मूर्ति चंद्रवती सभ्यता से प्राप्त होती है। कर्नल जेम्स स्टोन ने इस सभ्यता का जिक्र अपनी पुस्तक में भी किया है। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगली किसी वीडियो में मिलेंगे अपने अन्य किसी महत्वपूर्ण टॉपिक के नोट्स के साथ। Thank you.